चलिए भाई, नमस्कार साथियों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? आज हम बात करने वाले हैं एक नई योजना की, और वो योजना है Pradhan Mantri Kisan Maandhan yojana। ये जो आप देख रहे हैं ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप भी इस ऑफिशियल वेबसाइट को देख सकते हैं। गूगल पर बस टाइप कीजिए या तो पूरा ही टाइप कर दीजिए Pradhan Mantri Kisan Maandhan yojana, या इसका शॉर्ट शॉर्ट में क्या लिखना है, PMKMY, बस इतना आप लिख लिख दीजिए। और डायरेक्ट यहीं पर जाना है तो उसके आगे dot G O V dot in भी लगा देना, तो डायरेक्ट आप इसी पेज पर पहुंच जाएंगे। इस योजना का लाभ अभी तक कितने किसान ले चुके हैं, ले चुके हैं ऐसे मतलब मिलेगा उनको, मतलब कितने लोगों ने इस योजना में अपना एनरोलमेंट करा लिया है, कितने लोग इस योजना में ज्वाइन कर चुके हैं, वो डाटा यहाँ पर बिल्कुल शो हो रहा है। ये करंट डाटा है आज की डेट का, और ये है two two six two six three two, यानी कि बाईस लाख बासठ हजार छः सौ बत्तीस किसान भाइयों ने इस योजना के अंदर अपने आप को एनरोल कर लिया है, मतलब वो आगे चल के इस योजना का लाभ ले सकते हैं। क्या है इस योजना में और कैसे उनको लाभ मिलेगा वो देखते जाते हैं। तो हम बात कर रहे हैं किसकी, Pradhan Mantri Kisan Maandhan yojana की। इसको शॉर्ट में हम लोग कहते हैं क्या, PMKMY, ये इसका शॉर्ट फॉर्म है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं इसकी लॉन्च डेट की कि भाई ये कब लॉन्च हुई थी। डेट की अगर हम बात करें तो वो है 12 सितंबर, 12 सितंबर नाइनटीन दो हज़ार उन्नीस, बारह सितंबर 2019 को ये योजना आपकी लॉन्च हुई थी। और किसने लॉन्च की थी भाई, नाम से समझ में आ रहा है, प्रधानमंत्री शब्द जुड़ा हुआ है, यानी हमारे जो प्रधानमंत्री हैं प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी। तो नरेंद्र मोदी जी ने इस योजना को लॉन्च किया था। और कहां पर लॉन्च किया था, रांची झारखंड में। ठीक है, रांची झारखंड में इस योजना को उन्होंने लॉन्च किया था। देखो <clears throat> अब इस योजना के बारे में हम बात करें तो ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है। ठीक है, ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है। अब भाई सीधी सी बात है, किसान इसके अंदर शामिल है तो कौन सा मंत्रालय होगा, ministry of agriculture and farmer welfare, ministry of agriculture and farmer welfare, ministry of agriculture and farmer, किसान मंत्रालय जो है हमारा, जो कृषि मंत्रालय है वो इसके अंदर इन्वॉल्व है। अभी अकेला इन्वॉल्व नहीं है, इन्होंने पार्टनरशिप की है, और वो पार्टनरशिप किसके साथ की है, एलआईसी के साथ। यहाँ पर इनकी पार्टनरशिप है एलआईसी के साथ, यानी कि ये जो योजना है वो अकेले नहीं संभाल रहे हैं, इसके अंदर एलआईसी भी शामिल है।
अब इस योजना में होना क्या है, काम क्या है इस योजना का? ये जो योजना है एक तरह से कह सकते हैं अपन ओल्ड एज प्रोटेक्शन के लिए है। ऐसे सभी किसान भाई जो कि बुढ़ापे में उनको एक आर्थिक सहायता मिलती रहे, एक पेंशन देने के लिए ये योजना है। इनका योजना का कहना यह है कि भाई जब कोई किसान 60 साल का हो जाए, 60 साल का हो जाए तो उसको एक पेंशन दी जाए इस योजना के अंतर्गत, और वो पेंशन कितनी मिले, तीन हजार रुपये पर मंथ की। हर महीने उसको तीन हजार रुपये पेंशन देने की योजना है ये। अब ये तीन हजार रुपये उसको देने हैं तो इसके लिए किसान को भी कुछ करना पड़ेगा। अब इस साठ साल की उम्र में ये मिलेगी, यानी कि इसके लिए आपको अभी से कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो ये योजना कहती है, ये कहती है कि भाई अगर आप स्मॉल और मार्जिनल फार्मर की कैटेगरी में आते हो, ध्यान रखना ये जो योजना है वो सिर्फ स्मॉल और मार्जिनल फार्मर के लिए ही है। आप समझते हो ना, इस मार्जिनल फार्मर कौन होते हैं? जिनके पास एक हेक्टेयर से कम ज़मीन होती है। जिनके पास एक हेक्टेयर से कम ज़मीन होती है वो मार्जिनल फार्मर होते हैं। जिनके पास एक से दो हेक्टेयर के बीच में ज़मीन होती है वो स्मॉल फार्मर होते हैं। यानी कि ऐसे किसान ही इस योजना का लाभ ले सकते हैं जिनके पास दो हेक्टेयर तक की ज़मीन हो। अगर दो हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन है तो वो इस योजना का लाभ नहीं ले पाएंगे। अब करना क्या है भाई वो देखो। <clears throat> अगर यहाँ पर आपकी उम्र, जो किसान है उसकी उम्र 18 से लेकर के 40 साल के बीच में है तो आप इस योजना के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि मुझे 60 साल की उम्र के बाद से पेंशन मिले, जो कि सब लोग चाहते हैं, कोई ऐसा नहीं है जो नहीं चाहेगा, तो वो इस योजना में अप्लाई कर सकता है अगर उसकी उम्र 40 से 40 साल तक के बीच में है, 18 से 40 के बीच में है। जैसे कि मान लीजिए मैं अपनी ही बात करूं, मैं एक किसान हूं और मान लीजिए मेरी उम्र है 35 साल, ठीक है, और मैं भी चाहता हूं, और सबसे पहले तो मेरे मेरे चाहने ना चाहने से कुछ नहीं होता, पहले तो मेरी जो कैटेगरी है वो ये होनी चाहिए, यानी कि मेरे पास अगर मान लो 10 हेक्टेयर ज़मीन है और फिर मैं इस योजना का लाभ लेना चाहूँ तो नहीं ले सकता। सबसे पहला क्राइटेरिया तो ये है कि भाई वो किसान स्मॉल और मार्जिनल फार्मर की कैटेगरी में आना चाहिए, यानी कि उसके पास दो हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन नहीं होनी चाहिए। अगर वो इस कैटेगरी में आता है। फिर दूसरी कैटेगरी कि भाई 18 से 40 साल के बीच का हो, तो अब मान लीजिए कि उसकी उम्र 35 साल की है तो वो इस योजना में अप्लाई कर सकता है। अब इसके लिए किसान को भी कुछ करना है क्या? बिल्कुल करना है। यहाँ पर किसान को भी अपना थोड़ा सा योगदान देना पड़ेगा। एक तरह से इसको ऐसा समझ सकते हैं कि भाई एल I C शब्द जुड़ गया ना तो मतलब पॉलिसी वाली खेल हो गए यहाँ पर कि भाई आपको अभी कुछ प्रीमियम देना पड़ेगा, कुछ आपको किस्त देनी पड़ेगी जो आपको बुढ़ापे में आकर आपको पेंशन के तौर पर वापस मिलेंगी। लेकिन यहाँ पर उन्होंने उसको किस्त के इंस्टॉलमेंट शब्द यहाँ पर यूज़ नहीं किया, इन्होंने यूज़ किया है सहायता, कि आप भी अपना कुछ योगदान दीजिए, कंट्रीब्यूशन दीजिए। तो भाई मान लीजिए मैं 35 साल का हूं तो मुझे अभी कितना कंट्रीब्यूशन देना पड़ेगा कि भाई 60 साल के बाद मैं पेंशन ले सकूं। तो ये पूरी डाटा, ये सारी चीज़ें उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर दी हुई हैं, हम वहीं आकर के देखते हैं। तो ये आ गए हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। देखो यहाँ पर आप देखोगे लिखा हुआ है Pradhan Mantri Kisan Maandhan yojana. यहाँ पर डिटेल पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं <coughs> तो ये <coughs> नेक्स्ट पेज इसमें ओपन हो गया। यहाँ पर देखो सारा डिस्क्रिप्शन, जो चीज़ मैंने आपको बताई वो सारी बातें यहाँ लिखी हुई हैं। यहाँ पर फीचर में आप देख लीजिए तीन हज़ार रुपये पर मंथ देने की बात की उन्होंने की है, ठीक है। और ये वॉलेंट्री बेसिस पर है, कोई कंपलसरी नहीं है, आपको करना है इसमें ज्वाइन तो आप कीजिए, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। इसमें आते हैं हम सीधे मंथली कंट्रीब्यूशन पर कि भाई आपको कितना कंट्रीब्यूशन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एज दी हुई है, ये एज 18 से लेकर के कहाँ तक है, 40 साल तक की है। अब आपको कितने पैसे पर मंथ के देने हैं वो आपकी एज पे डिसाइड होगा। जैसे कि मान लीजिए कोई 18 साल का ही है और वो चाहता है कि भाई मैं इस योजना में शामिल होना चाहता हूं, तो उसको पर मंथ पचपन रुपये देने हैं। कितने? पचपन रुपये। मैंने कहा कि भाई मेरी उम्र है पैंतीस साल, ये मैं पैंतीस साल का हूँ तो मुझे डेढ़ सौ रुपये देने हैं। कोई मान लीजिए चालीस साल का है तो उसको दो सौ रुपये देने हैं। यानी कि यहाँ पर पूरी की पूरी एक रेंज हो गई, पचपन रुपये से लेकर दो सौ रुपये के बीच में, पचपन से कम नहीं और दो सौ से ज़्यादा नहीं, ये आपको पर मंथ देना पड़ेगा। अब वो डिपेंड करेगा आपकी उम्र के हिसाब से। अगर आप पैंतीस साल के हैं तो डेढ़ सौ रुपये, अठारह साल के हैं तो पचपन रुपये, चालीस साल के हैं तो दो सौ रुपये, जो भी आपकी उम्र है उस हिसाब से यहाँ पर आपको मंथली कंट्रीब्यूशन, एक तरह से कह सकते हैं भाई आम भाषा में कि ये आपकी इंस्टॉलमेंट लग रही है, पर मंथ की आपको इतनी इंस्टॉलमेंट देनी है, किस्त देनी है। लेकिन यहाँ पर किस्त शब्द का यूज़ नहीं किया, इन्होंने किया है कंट्रीब्यूशन, कि आप अपना कंट्रीब्यूशन दीजिए। यहाँ पर एक और अच्छी बात है कि केंद्र सरकार भी उतना ही पैसा एलआईसी में जमा करेगी आपके लिए जितना आप कर रहे हो। जैसे कि पैंतीस उम्र है मेरी, मुझे डेढ़ सौ रुपये देने हैं, एलआईसी में जमा करूंगा, डेढ़ सौ रुपये ही केंद्र सरकार देगी, यानी कि एलआईसी में टोटल तीन सौ रुपये जमा होंगे आपके नाम पर, जो आपको बाद में पेंशन के तौर पर मिलेंगे। अब यहाँ पर एक ट्विस्ट ये आता है कि अगर कोई कहे कि सर मान लीजिए हम इस योजना में शामिल हो गए और पैसे देना भी शुरू कर दिए हम, मैं पैंतीस साल का हूँ, मैं योजना में शामिल हो गया और मैं हर महीने के डेढ़ सौ रुपये जमा कर रहा हूँ। अब मैं साठ साल की उम्र तक पहुँच ही नहीं पाया, उससे पहले ही मैं निपट गया, मान लीजिए परलोक से धार गया, तो फिर क्या होगा? तो फिर ये जो पेंशन है वो मेरी पत्नी को मिलेगी, लेकिन पूरी नहीं मिलेगी। यहाँ पर मेरी पत्नी को सिर्फ पचास परसेंट जो है वो पेंशन मिलेगी और मेरी पत्नी के बाद फिर ये अकाउंट बंद हो जाएगा, फिर मेरे बच्चों तक ये पेंशन ट्रांसफ़र नहीं होगी। यानी कि ये जो पेंशन की जो है ये सिर्फ पति और पत्नी तक ही लागू रहेगी। तो ये योजना है, काफ़ी बढ़िया योजना है और डिटेल में पूरी जानकारी चाहिए तो आप इसकी वेबसाइट पे आ सकते हैं। बाकी की जो भी एग्ज़ाम के लेवल की जानकारी थी वो मैंने आपको बता दी कि कहाँ से क्या क्वेश्चन आ सकता है। और अप्लाई करना चाहें तो इसके लिए सिर्फ दो डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है। एक तो आपको सिर्फ आधार कार्ड यहाँ पर चाहिए, अप्लाई करने के लिए पूरी सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए और सेविंग बैंक अकाउंट नंबर होना चाहिए। ये दो चीज़ें भी अगर आपके पास हैं और आप स्मॉल और मार्जिनल फार्मर की कैटेगरी में आते हैं तो आप इस योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं।